राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। आप में से बड़े सारे भक्तों द्वारा एक प्रश्न जो मुझसे बहुत बार पूछा गया मेरी इंस्टाग्राम आईडी डॉक्टर आशु दीदी पे, दीदी ये अक्षय तृतीया होती क्या है, इसका महत्व क्या होता है, इस दिन क्या हुआ था, आखिर ये होता क्या है? देखिए, अक्षय माने होता है ना क्षयति इति अक्षय। जिस तिथि का, जिस दिन का कभी क्षय नहीं होता उसको अक्षय बोलते हैं। तिथि मतलब तिथ्य तिथि। इस साल जो अक्षय तृतीया है, अर्थात जो साल में एक बार ही आती है अक्षय तिथि, जिस तिथि का कभी क्षय नहीं होता, अर्थात उस तिथि में आप जो भी कार्य करोगे वो कभी ख़त्म नहीं होता, वह कार्य अजर और अमर हो जाता है। न केवल इस लोक में भौतिक सुखों की प्राप्ति कराता है, बल्कि मरने के बाद भी आपके साथ उस लोक में भी इस तिथि पे किया गया कार्य आपके साथ जाता है। इसलिए इस तिथि का नाम अक्षय तृतीया रखा गया है। ये केवल साल में एक बार आती है, ये और बैसाख के महीने में ही आती है। तो आने वाली है अक्षय तृतीया, जो कि इस साल 10 मई की पड़ रही है, 10 मई 2024 की। इस तिथि का महत्व इतना ज़्यादा है ना कि इस दिन इतिहास की 25 घटनाएं घटित हुई हैं। जैसे कि भगवान के 24 अवतार हुए हैं और भगवान के 24 अवतारों में से 3 अवतार इसी दिन अवतरित हुए हैं। जैसे कि भगवान का परशुराम जी का जो अवतार था, 24 अवतारों में से यह छठा अवतार है परशुराम जी का, वो भी इसी दिन अवतरित हुआ था। आज के दिन नर नारायण का अवतार भी अवतरित हुआ था और ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय का भी अवतार हुआ था। आज ही के दिन माँ गंगा का अवतरण धरती पर हुआ था। परशुराम जी का जन्म तो मैंने आपको बताया आज ही के दिन हुआ था। इसी के साथ आज के दिन माँ अन्नपूर्णा का भी जन्म हुआ था। महाभारत में द्रौपदी को चीरहरण से श्री कृष्ण जी ने आज के दिन ही बचाया था। आज ही के दिन कृष्ण और सुदामा जी का मिलन हुआ था। कुबेर जी को जो खजाने की प्राप्ति हुई थी वो भी आज ही के दिन हुई थी। सतयुग और त्रेता युग का प्रारंभ भी आज के दिन हुआ था। और ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय कुमार का जन्म भी आज ही के दिन हुआ था। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बद्रीनाथ जी के कपाट आज ही खोले जाते हैं। केदारनाथ जी के भी कपाट आज ही खोले जाते हैं। इसी दिन महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ था। अब और सबसे ज़रूरी है अक्षय तृतीया पर बांके बिहारी जी के मंदिर में बांके बिहारी जी की जो प्रतिमा है उसके चरणों के दर्शन होते हैं। वैसे तो वह बांके बिहारी जी के जो चरण हैं पूरे साल भर ढके रहते हैं, लेकिन अक्षय तृतीया वाले दिन जो ये चरण हैं, हैं इनके दर्शन होते हैं। इसमें पायल पहनाई जाती है और आज ही से अक्षय तृतीया वाले दिन से ही चंदन यात्रा जो होती है वो प्रारंभ होती है। अक्षय तृतीया अपने आप में ही शुभ मुहूर्त है।
इस दिन आप जो भी कार्य करते हो वो अपने आप में अजर अमर हो जाता है। इसलिए इस दिन ना, जैसे कि कहते हैं सोना खरीदो ताकि वो दस गुना होकर आपको मिले, चांदी खरीदो ताकि वो दस गुना होकर आपको मिले, दान करो ताकि जो दान आप कर रहे हो वो ना केवल इस इस जन्म आपको भौतिक सुख दे, अपितु मरने के बाद भी आपके साथ है। ये होती है अक्षय तृतीया। इस दिन जो होता है पूजा पाठ का, जप का, तप का विशेष महत्व होता है। इस दिन अगर आपने एक दीपक जलाया ना तो वो दस गुना फल उसका आपको मिलने वाला है। न केवल इस लोक में अपितु मरने के उपरांत भी उसका दस गुना फल जो है वो आपको मिलने वाला है। इसलिए इस दिन दान की, पूजा की, पाठ की बहुत ज़्यादा वैल्यू है। इस दिन अगर आप भगवान सत्यनारायण की कथा भी कराते हो तो भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। इस दिन व्रत रखने की भी परंपरा कही गई है। इस दिन जल सूर्य भगवान को जरूर चढ़ाना चाहिए। इस दिन जल का वितरण जरूर करना चाहिए। कहते हैं इस दिन अगर आपने जल बांट दिया तो आपको बहुत अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है, क्योंकि बैसाख का महीना बहुत ज़्यादा गर्म होता है और इस दिन अगर आपने जल का वितरण कर दिया तो आपको अनंत गुना फलों की प्राप्ति होने वाली है। इस दिन जो व्रत रखा जाता है वो भगवान के सामने संकल्प लिया जाता है और संकल्प लेने के बाद फिर जो है व्रत प्रारंभ किया जाता है।
अक्षय तृतीया का जो व्रत होता है वो विष्णु भगवान के नाम और माता लक्ष्मी के नाम किया जाता है और इस व्रत में एक समय मीठा भोजन करने की प्रधानता है। हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार में से अक्षय तृतीया एक होती है। इस दिन की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं आप लोगों को दे रही हूँ, जो कि वैशाख शुक्ल तृतीया को अक्षय तृतीया कहते हैं। यह सनातन धर्मियों का प्रधान त्यौहार होता है। इस दिन दिए हुए दान, किए हुए स्नान, हवन और जप आदि कर्म आदि का फल जो होता है वो अनंत गुना होकर मिलता है, सभी अक्षय हो जाता है। इसी से इसका नाम अक्षय हुआ। इस तिथि को नर नारायण, परशुराम जी और हयग्रीव अवतार हुए थे, इसलिए इस उनकी जयंती भी बनाई जाती है। इसी दिन त्रेता युग का आरंभ हुआ था। बहुत शुभकारी जो ये तिथि होती है ये बहुत बहुत ज़्यादा शुभकारी होती है। किसान लोग होते हैं उसको बहुत अच्छा तिथि जो है वो मानते हैं। इसके पीछे पौराणिक कथाएं भी हैं जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। अक्षय तृतीया की अनेक व्रत कथाएं प्रचलित हैं। ऐसी एक कथा के अनुसार प्राचीन काल में एक धर्मदास नामक वैश्य था। उसकी सदाचार, देव और ब्राह्मणों के प्रति काफ़ी श्रद्धा थी। इस व्रत के महात्म को सुनने के पश्चात उसने इस पर्व के आने पर गंगा में स्नान किया, विधि पूर्वक देवी देवताओं की पूजा की। व्रत के दिन स्वर्ण, वस्त्र और दिव्य वस्तुएं ब्राह्मणों को दान दी। अनेकों रोगों से ग्रस्त और वृद्ध होने के बावजूद भी उसने उपवास करके धर्म किया।
धर्म का कार्य किया, दान किया, पुण्य किया। यही वैष्णव दूसरे जन्म में कुशावती नाम का राजा बना। कहते हैं अक्षय तृतीया के दिन किए गए दान व पूजा के कारण वह बहुत धनी प्रतापी बना था। वह इतना धनी और प्रतापी था कि त्रिदेव तक उसके दरबार में अक्षय तृतीया के दिन ब्राह्मण का वेश धारण करके उसके महायज्ञ में शामिल होते थे। अपनी श्रद्धा और भक्ति का उसने कभी घमंड नहीं हुआ और महान वैभवशाली होने के बावजूद भी वह धर्म मार्ग से विचलित नहीं हुआ। माना जाता है कि यही राजा यही राजा आगे चल के चंद्रगुप्त का रूप भी इसी ने ही धारण किया था, इसी को ही चंद्रगुप्त का जन्म हुआ था। स्कंद पुराण और भविष्य पुराण में उल्लेख है कि बैसाख शुक्ल पक्ष की तृतीया को रेणुका के गर्भ से भगवान विष्णु ने परशुराम के रूप में जन्म लिया था। कोकण और परशुराम मंदिर में इस तिथि को परशुराम जयंती बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है। दक्षिण भारत में परशुराम जयंती को विशेष महत्व दिया जाता है। परशुराम जयंती होने के कारण इस तिथि में भगवान परशुराम के अभिभावकों की भी पूजा की जाती है। इस दिन परशुराम जी की पूजा करके उन्हें अर्घ देने का बहुत महत्व होता है। सौभाग्यवती स्त्रियां और कुंवारी कन्या इस दिन गौरी पूजा करके मिठाई, फल, भीगे हुए चने बांटती हैं। गौरी पार्वती की पूजा करके धातु या मिट्टी के कलश में जल, फल, फूल, तिल, अन्न आदि लेकर ब्राह्मणों को दान करती है। मान्यता है कि इस दिन जन्म से ब्राह्मण और कर्म से क्षत्रिय परशुराम जी का जन्म हुआ था। एक कथा के अनुसार परशुराम जी की जो माता थी वह विश्वामित्र माता और विश्वामित्र की माता के पूजन के बाद प्रसाद देते समय ऋषि ने प्रसाद बदल दिया था, जिसके प्रभाव से परशुराम ब्राह्मण होते हुए भी क्षत्रिय स्वभाव के थे और क्षत्रिय पुत्र होने के बाद बावजूद भी विश्वामित्र ब्राह्मण ही कहलाए थे। उल्लेख है कि सीता स्वयंवर में परशुराम जी ने अपना धनुष बाण भी श्री राम को समर्पित कर सन्यासी का जीवन बिता बिताने तथा अन्यत्र चले गए थे। अपने साथ एक फरसा रखते थे, तभी उनका नाम परशुराम पड़ा था। गंगा जी अवतरित हुई थी, ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। महर्षि परशुराम जी का जन्म हुआ था, मां अन्नपूर्णा का जन्म हुआ था, द्रौपदी जी का चीरहरण श्री कृष्ण जी ने आज ही के दिन बचाया था, कुबेर जी को खजाना आज ही के दिन मिला था। और ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा शुभ मुहूर्त होता है। अक्षय तृतीया को लेकर बोला जाता है कि अक्षय तृतीया पर आपको चावल ज़रूर खरीदने चाहिए, श्री यंत्र ज़रूर खरीदने चाहिए। सुबह सुबह भगवान परशुराम और नारायण जी की पूजा अर्चना वंदना करनी चाहिए और शाम को माता लक्ष्मी जी की भी पूजा अर्चना करनी चाहिए। कहते हैं अक्षय तृतीया वाले दिन और धनतेरस वाले दिन, ये दो दिन ऐसे होते हैं जब माता लक्ष्मी पृथ्वी लोक पर विचरण करती हैं। इस दिन माता लक्ष्मी के स्वागत के लिए आपको घर के बाहर दिए अवश्य लगाने चाहिए। शाम के समय माता लक्ष्मी के स्वागत के लिए दीप बत्ती घर के मुख्य द्वार पर करनी चाहिए। इस दिन पूरी रात अखंड जोत जलती रहे तो बहुत शुभ माना जाता है।
इस दिन नारियल खरीदने का, चावल खरीदने का, हल्दी खरीदने का विशेष महत्व होता है और सबसे ज़्यादा महत्व होता है इस दिन दान करने का। इस दिन दान करने की बहुत बड़ी महिमा कही गई है। तो वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी कि आप ऐसी कौन-कौन सी बारह चीज़ें दान कर सकते हैं जिससे आपके खोए हुए बंद किस्मत के दरवाजे खुल सकते हैं। और इस दिन कौन सी बारह चीज़ें ही ऐसी आप घर पे लेके आ सकते हैं खरीद कर। मैं सोने चांदी की बात नहीं कर रही, जिसकी हल्दी हो गई, चावल हो गया, नारियल हो गया, जो आपके बजट में भी आ सकती है और वो अनंत गुना फलों की प्राप्ति कराने वाली भी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.